कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बांग्लादेश और इंडिया के बीच होने वाले पहले ओडीआई मैच के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम बात करेंगे इस मैच की छः ग्रैंड लीग की टीमों के बारे में, कैसे आप इस मैच की छः ग्रैंड लीग की बेहतर से बेहतर फैंटेसी टीम बना सकते हैं जिससे कम से कम आपकी एक टीम टॉप टेन में या रैंक वन पे जाए और आपको अच्छा खासा पैसा विन करके ला के दे। दोस्तों आपको क्या करना है, पूरी वीडियो ध्यान से एंड तक देखनी है, एक भी सेकंड वीडियो को मिस नहीं करना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताऊंगा कब किस प्लेयर को आपको ट्राई करना है, कौन सी टीम पहले बैटिंग कर रही है तब आपको किन प्लेयर्स को ड्रॉप करके चलना है, कौन सी टीम बाद में बैटिंग कर रही है तब आपको ज़्यादा बॉलर्स को ट्राई करना है या फिर बैट्समैन को ट्राई करना है, स्पिनर्स आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं या फिर पेसर्स, मैच कैसा होगा, हाई स्कोरिंग मैच होगा, लो स्कोरिंग, मतलब हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे जिससे आप बेहतर अपनी टीम्स बना पाएंगे ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस, जिससे कम से कम आपकी रैंक इंप्रूव हो सकेगी। तो आपको क्या करना है, पूरी वीडियो देखनी है। देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं प्रेडिक्शन के साथ साथ ग्रैंड लीग की जो डेमो टीम्स में वो बना के लाया हूँ, जिस तरीके से मैं खेलता हूँ, जिस तरीके से मेरी रैंक अच्छी आती है, उसी तरीके से आपको बताऊँगा। ठीक है, तो पूरी वीडियो देखनी है। सबसे पहले चलेंगे हम दोनों टीमों की probably playing eleven, expected batting order में देखेंगे, देखेंगे क्या क्या इंजरी है, कौन कौन से प्लेयर बाहर हो चुके हैं जिनको हमको नहीं लेना, उनकी जगह पे कौन से प्लेयर्स आए हैं, उनको हमको ग्रैंड लीग में ट्राई करना या नहीं ट्राई करना, हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे। चलते हैं प्लेइंग इलेवन देख ले। तो उससे पहले दोस्तों इस वीडियो को जो मैं लाइक एम रखा हूँ वो तीन सौ प्लस लाइक रखा हूँ, तो उम्मीद है सभी लोग तीन सौ से ज़्यादा लाइक कर देंगे। और ये जो वीडियो है आप लोगों की रिक्वेस्टेड वीडियो है, आप लोगों ने कहा कि छः ग्रैंड लीग की डेमो टीमों पे इस मैच की वीडियो दे दीजिए, तभी मैं लेके आया, तो सभी लोग लाइक कर देना। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे टीम इंडिया की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन के बारे में, जो कि आपको एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में दिख जाएगी। यहाँ पे दोस्तों चेंज क्या है, एक चेंज हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, जो कि मैं बता दूं, यहाँ पे मोहम्मद शमी नहीं खेलने वाले, जो कि इंजर्ड है, उनको रिप्लेस कर रहे हैं यहाँ पे उमरान मलिक, और उमरान मलिक डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन में आ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर पहुंच जाएंगे, अवेलेबल होंगे तो आपको खेलते दिखेंगे, नहीं तो ऑप्शन है कुलदीप सेन का, वो खेल सकते हैं, शार्दुल ठाकुर हैं। लेकिन दोस्तों उमरान मलिक अगर आएंगे तो ज़रूर खेलेंगे। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने मोहम्मद शमी को रिप्लेस किया तो ये खेलते दिख सकते हैं। ठीक है, ये चीज़ है। बाकी कोई भी अपडेट आती है, न्यूज़ मिलती है तो मैं टेलीग्राम पे आपको बता दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके जुड़ जाना। शिखर धवन, रोहित शर्मा और शिखर धवन आपको ओपनिंग करते देख सकते हैं। तीन नंबर पे विराट कोहली, चार नंबर पे के एल राहुल, फिर श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, अक्षर पटेल, वाशिंगटन सुंदर दोनों खेल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों पिच जो है स्पिन को बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। दीपक चहर, उमरान मलिक, मोहम्मद सिराज, ये प्लेइंग इलेवन हो सकती है टीम इंडिया की तरफ से। कोई भी चेंज होता है, अपडेट मिलती है, मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा, जाके जुड़ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुरुआत में आपको दीपक चहर और मोहम्मद सिराज बॉलिंग करते दिखेंगे। मोहम्मद सिराज और उमरान मलिक अगर खेलते हैं तो आपको डेथ ओवर्स में दिख सकते हैं। डेथ ओवर्स में दीपक चहर भी बॉलिंग कर लेते हैं। बाकी अगर कुलदीप सेन खेलते हैं तो वो भी डेथ ओवर्स में बॉलिंग कर लेते हैं।
उम्मीद है यहाँ पे उमरान मलिक खेलते दिख जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ये चीज़ें ग्रैंड लीग में बहुत अच्छा वर्क करती हैं। मैं बता दूं कैसे, मान लीजिए दीपक चहर आपको पता है शुरुआत में पावर प्ले में ओवर्स करेंगे, तो अगर इनको captain vice captain grand league में ट्राई करना है तो सामने वाली टीम को टॉप ऑर्डर को आप ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अलाजिक आप लगा सकते हैं। बाकी दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से भी अपडेट है कि तमीम इकबाल, जी हाँ दोस्तों, बाहर हो चुके हैं और तास्किन अहमद, ये दो प्लेयर्स आपको खेलते नहीं दिखेंगे जो कि बड़े प्लेयर्स हैं और तमीम इकबाल टीम के कैप्टन थे। तो बाकी यहाँ पे नजमुल हसन शंटो और अनु अनामुल हक ओपनिंग करते दिख सकते हैं, बाकी लिटन दास भी ओपनिंग करते हैं। तब इन तीन प्लेयर्स में से कोई दो ओपनिंग करते दिख सकते हैं। ये हमें टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा कौन प्लेयर ओपनिंग करेगा, कौन कहाँ पे खेलेगा। फिर शाकिब अल हसन, मुशफिकुर रहीम, आफिफ हुसैन, महमदुल्ला, मेहदी हसन मिराज, नसूम अहमद, मुस्ताफिजुर रहमान, हसन महमूद, ये प्लेइंग इलेवन हो सकती है बांग्लादेश की तरफ से। मेरे हिसाब से यहाँ पे कोई चेंज नहीं हुआ, एक दो चेंजेस अगर होते हैं तो मैं बता दूं कि कैसा प्लेयर है, वो लेना है नहीं लेना है, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ पे नसूम अहमद आपको शुरुआत में बॉलिंग करते दिख सकते हैं मुस्ताफिजुर रहमान के साथ, हसन महमूद भी शुरुआत में बॉलिंग करते हैं मुस्ताफिजुर रहमान के साथ, ये आपको डेथ ओवर्स में भी दिख जाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें ध्यान रखनी। बाकी ग्रैंड लीग के लिए कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ से आप देख सकते हैं मैंने सबसे पहले रखा है नसूम अहमद को। नसूम अहमद को इसलिए रखा है क्योंकि इस पिच पे स्पेशली नसूम अहमद बहुत अच्छा करते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं, ये विकेट लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, विकेट टेकिंग बॉलर है, तो ये तीन चार पाँच विकेट भी निकाल सकते हैं, इसीलिए नसूम अहमद को मैंने यहाँ पे ग्रैंड लीग में रख दिया। शाकिब अल हसन जो कि आपको पूरे दस ओवर करते दिखेंगे, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, तो ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देते दिखेंगे। स्मॉल लीग के लिए कैप्टन के सबसे बेहतर ऑप्शन है। ग्रैंड लीग में कम से कम अगर छः टीमें बना रहे हैं तो पचास परसेंट टीमों में आप कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं उमरान मलिक की। जी हाँ दोस्तों, जो कि मोहम्मद शमी को रिप्लेस कर रहे हैं। अब इनकी गत, इनको इनके सामने अगर गति से किसी प्लेयर को दिक्कत होती है तो ये चार पाँच विकेट निकालते दिख सकते हैं, वो छः सात भी विकेट हो सकते हैं। तो उमरान मलिक ग्रैंड लीग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। वाशिंगटन सुंदर, जी हाँ दोस्तों, ये भी पूरे दस करते दिखेंगे। सामने लेफ्ट हैंडर्स अच्छे खासे हैं, सामने लेफ्ट हैंडर्स अच्छे खासे हैं, तो ये क्या कर सकते हैं, ये दोस्तों ये उनको जल्दी आउट कर सकते हैं, तो ये भी तीन चार विकेट प्लस हो सकता है, बैटिंग आ जाए, बैटिंग से पॉइंट दे सकते हैं। अक्षर पटेल ये भी स्पिन करते हैं, ये भी अच्छा करते हैं। जी हाँ दोस्तों, स्लो पिच पे अच्छा करते हैं, तो अक्षर पटेल को भी विकेट्स मिल सकते हैं। दीपक चहर ये भी दस ओवर करते दिखेंगे और कभी-कभी जब बैटिंग मिलती है तो उसमें भी अच्छा स्कोर कर जाते हैं, तीस पैंतीस चालीस पचास प्लस भी कर देते हैं। तो ये ग्रैंड लीग के लिए कुछ बेहतर ऑप्शन है, इनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना, सारे रिस्की ऑप्शन है। अगर अच्छा करते हैं तो आपकी टीम एक तरफा रैंक कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखना। बाकी दोस्तों अगर आप एक बेस्ट फैंटेसी ऐप की तलाश में तो मैं कहूँगा आप जाके Fan2play ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों तीन चार मेंबर आप अच्छे से खेल सकते हैं, ग्रैंड लीग भी यहाँ पे आपको मिलेगी। बाकी कंपटीशन कम है, जीतने के चांसेस ज़्यादा है, इसीलिए मैं सजेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे आप दो प्लेयर, तीन प्लेयर, चार प्लेयर की भी टीम बना सकते हैं, ये भी अच्छा फीचर है। ये फीचर अगर आपको समझ आ गया तो मैं कह रहा हूँ आप बहुत अच्छा पैसा विन करेंगे।
यहाँ पे आपको हर हफ्ते डिपॉजिट कोर्स मिलते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको गिववेज मिलते रहते हैं, हर रोज़ एक दो मैचेस में आपको गिववेज मिलेंगे। बाकी इस समय डाउनलोड करने का फ़ायदा है कि अबू धाबी टी टेन चल रहा है, इसमें लीडर बोर्ड में अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो आप फ्री में एक लाख रुपये विन कर पाएंगे। एक रैंक पे, दो रैंक पे पैंतीस हज़ार, तीन रैंक आती है तो दस हज़ार। इसी तरीके से आप यहाँ पर इसका भी फ़ायदा उठा सकते हैं। तो सभी लोग जाओ डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। जाके Fan2play को डाउनलोड करके आज से ही डिपॉजिट करके खेलना स्टार्ट कर दो। बाकी दोस्तों अब हम डायरेक्ट बात करेंगे ग्रैंड लीग की टीम्स के बारे में, जिसके लिए आप सभी लोग वीडियो देख रहे हैं। तो अब जो वीडियो स्टार्ट हो रही है बहुत ही ध्यान से देखनी है। अगर आपको बेस्ट कॉम्बिनेशंस बनाने हैं, जी हाँ दोस्तों, एक करोड़ वाली लीग की जो है टीम बनानी है तो आपको ध्यान से देखनी है। अब दोस्तों देखते हैं, सबसे पहले जो मैंने स्मॉल लीग की टीम बनाई थी, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो स्मॉल लीग और तीन चार मेंबर खेलते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये जो कि अच्छे प्रॉफिटेबल कॉन्टेस्ट है। जी हाँ दोस्तों, जो लोग खेलते हैं उनके लिए मैं लेके आया हूँ। ये टीम बनाई तो मैंने मोहम्मद शमी को चेंज करके यहाँ पे उमरान मलिक को कर दिया। बाकी मेरे कैप्टन शाकिब अल हसन रहेंगे, विराट कोहली वाइस कैप्टन रहेंगे। कुछ इस तरह की टीम हो सकती है। अब के एल RAHUL, शिखर धवन में से मैं आपको एक ऑप्शन दे दिया हूँ, किसी को रख सकते हैं, आपको जो सही लगे। मैं मुझे लग रहा है कि के एल RAHUL अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दो आप मैं रखा हूँ, बाकी कुछ ए, दोनों प्लेयर्स को रखा हूँ, वाशिंगटन सुंदर, अक्षर पटेल दोनों को रखा हूँ। मुझे लग रहा है दोनों अच्छा करेंगे। मोहम्मद सिराज है, मोहम्मद शमी नहीं खेलने वाले, इसीलिए मैं उमरान मलिक को रखा हूँ। अगर खेलेंगे तो उमरान मलिक ही होंगे, नहीं तो कोई दूसरा प्लेयर खेलेगा तो वो मेरी टीम में हो सकता है। बाकी मैं यहाँ पे रिस्क लेके मुस्ताफिजुर रहमान को अपनी टीम से ड्रॉप किया हूँ, रोहित शर्मा को ड्रॉप किया हूँ, जी हाँ दोस्तों शिखर धवन को ड्रॉप किया हूँ। तो ये कुछ हमारी head to head small league तीन मेंबर चार मेंबर टीम हो सकती है। बाकी ये भी फाइनल जो टीम होगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी टेलीग्राम की अगर बात करें तो वहाँ पर मैं कबड्डी के मैचेस भी कवर करता हूँ, जो मैच यूट्यूब पर मैं नहीं कवर करता पड़ता हूँ वो भी मैं टेलीग्राम पर कवर करता हूँ। तो सभी लोग टेलीग्राम से जुड़ जाओ, उसको जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। वहाँ पर आपको मैं ग्रैंड लीग की टीम्स भी दे देता हूँ। अब बात करते हैं ग्रैंड लीग के बारे में। तो ग्रैंड लीग की जो मैंने पहली टीम बनाई हुई है उसमें वाशिंगटन सुंदर कैप्टन है, शाकिब अल हसन वाइस कैप्टन। देखिए ये भी पूरे दस ओवर करेंगे, ठीक है, ये भी पूरे दस ओवर करेंगे। अब ये दोस्तों अगर अच्छा करेंगे तो शाकिब अल हसन उधर इधर से हो सकता हो थोड़ा, ये देखिए शाकिब अल हसन भी लेफ्ट हैंडर्स हैं, लेकिन हो सकता हो ये दोस्तों तीन चार विकेट निकालें। साथ ही साथ दोस्तों अगर शाकिब अल हसन विकेट्स लेंगे तो वाशिंगटन सुंदर तक फिर बैटिंग भी आ जाएगी। अब हो सकता है ये पचास साठ रन्स भी कर दें, ठीक है। अब ये दोनों प्लेयर्स अच्छा कर सकते हैं, जी हाँ दोस्तों, इसीलिए मैंने एक इस तरह की ग्रैंड लीग टीम बनाई है जिसमें मैंने सुंदर को कैप्टन बनाया हुआ है और वाइस कैप्टन शाकिब अल हसन को, और वाशिंगटन सुंदर के बहुत ज़्यादा चांस होंगे अच्छा करने के, जी हाँ दोस्तों, अच्छी परफॉर्मेंस करने की। तो आप क्या कर सकते हैं, इनको कैप्टन, इनको वाइस कैप्टन, ये आपका एक स्मॉल लीग का भी बढ़िया कॉम्बिनेशन बन सकता है, जो एक तरफा तीन और चार मेंबर के लिए अगर आप जा रहे हैं तो ये काम आप कर सकते हैं। बाकी मैंने सुंदर को कैप्टन, वाइस कैप्टन साकिब अल हसन को ये कॉम्बिनेशन मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करते हैं नेक्स्ट टीम के बारे में। ये ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन है, बाकी यहाँ पे मोहम्मद शमी है, तो मोहम्मद शमी को आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जैसे मैंने अभी ए, नहीं किया तो आप ये नहीं खेलने वाले हैं, इनको ड्रॉप करके यहाँ पे डायरेक्ट उमरान मलिक को ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैंने एक चेंज कर दिया, यहाँ पे उमरान मलिक को कर दिया, आप दीपक चहर को यहाँ पे ले सकते हैं कि दीपक चहर भी बेहतर बॉलर हैं, अच्छे बॉलर हैं, ठीक है। तो ये हो गया। बाकी दोस्तों नेक्स्ट जो ए, हमारी टीम है उसमें हमने क्या किया, उमरान मलिक को कैप्टन, हसन महमूद को वाइस कैप्टन। इधर से हो सकता हो हसन महमूद तीन या चार विकेट ले लें, इधर से हो सकता हो ए, उमरान मलिक तीन या चार विकेट ले लें। तो ये दोनों हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन है। और मुझे क्या लग रहा है कि इस ए, मैच में बॉलर्स ज़्यादा अच्छा करने वाले हैं। जो ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन या ड्रीम टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकते हैं वो बॉलर्स ही होंगे या फिर ऑलराउंडर्स होंगे, ठीक है। ये ऑलराउंडर्स होंगे या फिर बॉलर्स होंगे। बैट्समैन का चांस कम है क्योंकि जो टीम इंडिया के बैट्समैन है उसमें विराट कोहली थोड़ी फॉर्म में, बाकी प्लेयर्स फॉर्म में नहीं है। शिखर धवन भी अच्छी, उतनी अच्छी फॉर्म में भाई। बाकी दोस्तों बांग्लादेश के प्लेयर्स भी बहुत फॉर्म में नहीं है, ठीक है। बाकी एक बात बता दें, अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में लिटन दास ने इंडिया के सामने बहुत अच्छा किया था, तो वो अच्छा कर सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखनी। तो कुछ ऐसा मैं टीम बना रहा हूँ जिसमें मैं बॉलर्स को ज़्यादा अपनी टीम में रख रहा हूँ, ठीक है, ऑलराउंडर्स और बॉलर्स। तो कुछ इस तरह की हमने टीम बनाई हुई, ये टीम भी वर्क कर सकती है, ग्रैंड लीग में बेहतर हो सकती है। ये हमारी टीम नंबर दो, ठीक है। टीम नंबर तीन की बात करते हैं, ग्रैंड लीग की टीम की बात कर रहा हूँ मैं। ये दोस्तों हाई रिस्क की टीम जिसको हम बोलते हैं और जिसको मैं बोलता हूँ कि हर एक मैच में आपको बना के रखनी है, हर एक मैच में ज़रूर बनानी है। अब यहाँ पे होता क्या है, मान लीजिए एक बार बांग्लादेश पहले बैटिंग करती है और ये कुछ प्लेयर्स हमने लिए हुए हैं, चार प्लेयर्स बांग्लादेश के। अब ये कुछ परफॉर्म करते हैं, हो सकता है एक सौ अस्सी या दो सौ कुछ इस तरह का ही टोटल बना पाए। बांग्लादेश की टीम एक सौ अस्सी या दो सौ, दो सौ कुछ इस तरह का टोटल बनाती है। उस टोटल को बनाने में ऑल आउट होती है। अगर ऑल आउट होगी तो ये हमारे पास पांचों बॉलर्स हैं, पांचों विकेट लेते दिख सकते हैं अगर दस विकेट गिरेंगे। अब पांचों विकेट लेंगे तो पांचों हमारी टीम में ये कुछ प्लेयर्स परफॉर्म करेंगे तो हमारी टीम फर्स्ट इनिंग में ही अच्छी खासी रैंक कर चुकी होगी। अब हो सकता हो उस स्कोर को चेंज करते हुए रोहित शर्मा और शिखर धवन दोनों के बीच बड़ी साझेदारी हो जाए, अच्छी साझेदारी हो जाए, हमारा लक अच्छा हो, तो इस तरह की टीम ग्रैंड लीग्स में बहुत बार रैंक करती है। और दोस्तों थोड़ा ये हमारा ये जो कॉम्बिनेशन बनाना थोड़ा सिंपल भी होता है, इसीलिए क्या होता है जब इस तरह की टीम रैंक करती है, विन करती है, तो कई टीमें रैंक कर जाती हैं, जैसे छः पाँच टीमें चार टीमें इस तरह की टीमें रैंक वन पे आती हैं तो क्लैश हो जाता है। लेकिन दोस्तों फिर भी हम अच्छा विन करते हैं, ठीक है। तो इस तरह की एक हाई रिस्क की टीम आप ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में, जब इंडिया बाद में बैटिंग करती है, पहले बॉलिंग करती है, तब आप ट्राई कर सकते हैं।
दूसरी बात दोस्तों मैं बात करूंगा ए, जो मैंने नेक्स्ट टीम बनाई हुई है उसमें मैंने वाशिंगटन सुंदर को कैप्टन, मोहम्मद सिराज को वाइस कैप्टन। हो सकता हो टीम इंडिया पहले बॉलिंग करे, हो सकता हो पहले बॉलिंग करे, तीन या चार विकेट वाशिंगटन सुंदर को मिले, तीन विकेट मोहम्मद सिराज को मिले, दोनों हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन हैं। और ये टीम 150 मतलब एक बहुत छोटे टोटल पे आउट या ऑल आउट हो बांग्लादेश की, ये उस सिचुएशन के लिए टीम वर्क कर सकती है। तो हमारे सुंदर कैप्टन वाइस कैप्टन और उस स्कोर को चेंज करते हुए यही तीनों प्लेयर्स अच्छा कर जाए, यही तीनों प्लेयर्स जो विकेट्स के लिए वो शाकिब या हसन महमूद के साथ चला जाए, तो ये हमारा लॉजिक वर्क कर सकता है। इस तरह की टीम बेहतर हो सकती है। अब अक्षर पटेल की जगह आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, दीपक चहर को ट्राई कर सकते हैं, ये आपके लिए बेहतर हो सकता है। मतलब थोड़ा कॉम्बिनेशन एक और बना सकते हैं, तो अक्षर पटेल की जगह यहाँ पर आपने दीपक चहर को ट्राई कर लिया, आपका एक और कॉम्बिनेशन बन गया। तो कुछ इस तरह की टीम बेहतर हो सकती है, ठीक है, आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों जो नेक्स्ट ग्रैंड लीग की टीम है वो ये देख सकते हैं, यहाँ पे जो मैंने बनाई हुई है उसमें हमने क्या किया, यहाँ पे हमने के RAHUL को लिया है, ठीक है। अब आप देख रहे हैं कि मैंने जो है बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं ट्राई किया है, ठीक है। बहुत लोगों ने विराट कोहली को ट्राई किया, तो बैट्समैन को मुझे नहीं लग रहा है कि बहुत अच्छा करें, मुझे लग रहा है कि ऑलराउंडर्स और बॉलर्स ज़्यादा अच्छा करेंगे इस मैच में, इसीलिए मैंने शाकिब अल हसन को कैप्टन, क्योंकि इनके ज़्यादा चांस है पॉइंट देने के, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, पचास साठ कर गए और दो या तीन विकेट ले लिए। उसके बाद दीपक चहर भी वही काम करेगा, अगर शाकिब अल हसन अच्छे खासे विकेट्स लेंगे तो हमारी टीम इंडिया की जो बैटिंग है वो यहाँ तक आ सकती है, दीपक चहर, और इन्होंने पचास साठ प्लस तीन विकेट कर दिए, तो कुछ इस तरह की टीम भी हमारी अच्छी टीम हो सकती है। और जब टीम इंडिया का टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है, कई बार दीपक चहर ने स्कोर किया है, मैच जिताया है, तो इस तरह की जो है टीम बेहतर हो सकती है, ग्रैंड लीग में रैंक करने वाली टीम्स हो सकती हैं। बाकी यहाँ पे जो मैंने आपके साथ टीमें शेयर करी हैं, ये सारी टीमें क्या हैं, हाई रिस्क की टीमें, हाई रिस्क की टीमें। अगर आप ग्रैंड लीग में रिस्क लेके टीम बनाते हैं, मैं कहता हूँ रिस्की टीमें ही विन कर सकती हैं अगर आप मेगा कॉन्टेस्ट खेल रहे हैं तो। अगर आप हाई रिस्क लेके टीम बनाते हैं तो इस तरह की टीमें ट्राई कर सकते हैं। बाकी एक दो चेंजेस खुद से भी कर सकते हैं, खुद का भी लॉजिक लगा सकते हैं। बाकी मैंने एक आपको आइडिया दे दिया किस तरह की टीमें आप बना सकते हैं। बाकी जो मेरी फाइनल ग्रैंड लीग की टीम्स होंगी या फिर तीन मेंबर चार member team head to head team होगी, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाती है फाइनल टीम्स। लिंक डिस्क्रिप्शन में सभी लोग जाके फटाफट से जुड़ जाइए। बाकी दोस्तों जो Fan2play ऐप के बारे में मैं बता रहा था, उसकी जो टीम है वो भी मैंने लगभग सेम बना के रखी हुई है। शाकिब अल हसन कैप्टन वाइस कैप्टन है, तो ये हमारी एक स्मॉल लीग की टीम है। यहाँ पे भी आप ग्रैंड लीग खेल सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा ग्रैंड लीग के जीतने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आप पाँच लाख दस लाख तो नहीं, लेकिन तीस हज़ार पच्चीस हज़ार और पचास हज़ार जो फर्स्ट प्राइज होता है उसको आप आसानी से विन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन कम है। तो जाके सभी लोग Fan2play ऐप को डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो मैं कहता हूँ सभी लोग वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि हर एक मैच की वीडियो आपको इसी तरह डेमो टीमों के साथ मिलने वाली है। Thank you.